साहब जी का भजन है। तो समझिए इशारा क्या कर रहे हैं भजन के माध्यम से। तो भजन पहले सुन लीजिए, फिर समझते हैं। तो साहब जी का ऐसा भाव है, कहते हैं कि जियो रे कबीर भजन धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी। पानी न संग में पथरा बिगड़िया, पानी न संग में पथरा बिगड़िया, पथरा बिगड़िया तो हीर लागे बझिया, पथरा बिगड़िया तो हीर लागे बझिया, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी। नदिया संग में नाली बिगड़िया, नदिया संग में नाली बिगड़िया, नाली बिगड़िया तो सागर बझिया, नाली बिगड़िया तो सागर में बझिया, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी जियो रे कबीर भजन धुन लागी। पारस न संग में लोहा बिगड़िया, पारस न संग में लोहा बिगड़िया, लोहा बिगड़िया तो कंचन निबझिया, लोहा बिगड़िया तो कंचन निबझिया। जियो रे कबीर भजन धुन लागी जियो रे कबीर भजन धुन लागी। भजन धुन लागी हरिणी माया लागी भजन धुन लागी हरिणी माया लागी। जियो रे कबीर भजन धुन लागी जियो रे कबीर भजन धुन लागी। दूधन संग में दहिया बिगड़िया, दूधन संग में दहिया बिगड़िया, दहिया बिगड़िया तो माखन निबझिया, दूध बिगड़िया तो माखन निबझिया। जियो रे कबीर भजन धुन लागी जियो रे कबीर भजन धुन लागी। जियो रे कबीर भजन धुन लागी जियो रे कबीर भजन धुन लागी। जियो रे कबीर भजन धुन लागी। स्वाति न संग में सीप सीप बिगड़िया, स्वाति न संग में सीप बिगड़िया, सीप बिगड़िया तो मोती न बझिया, सीप बिगड़िया तो मोती न बिझी बझिया। जियो रे कबीर भजन धुन लागी जियो रे कबीर भजन धुन लागी। भजन धुन लागी हरिणी माया लागी भजन धुन लागी हरिणी माया लागी। जियो रे कबीर भजन धुन लागी जियो रे कबीर भजन धुन लागी। सतगुरु न संग में कबीर बिगड़िया, सतगुरु न संग में कबीर बिगड़िया, कबीर बिगड़िया तो साहब निबझिया, कबीर बिगड़िया तो साहब निबझिया। जियो रे कबीर भजन धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, भजन धुन लागी हरिणी माया लागी। जियो रे कबीर भजन धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी। साहब जी कह रहे हैं जियो रे कबीर भजन धुन लागी, भजन धुन लागी हरिणी धुन लागी, जियो रे कबीर भजन धुन लागी। जिसको एक बार प्रेम हो जाता है वो प्रति पल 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 भजता रहता है। इतना गहरा प्रेम हो जाता है कि वो प्रति प्रति पल पल भज रहा है। ऐसा नहीं है कि उसको भजने के लिए एक समय है, एक टाइम है कि आठ बजे नौ बजे पूजा पर बैठूंगा तभी याद करूंगा, ऐसा नहीं है। नहा रहा है तभी भज रहा है, कोई काम कर रहा है तभी भज रहा है, अगर बोल रहा है तो भी भज रहा है, शांत है मौन है तभी भज रहा है। ऐसा प्रेम हो जाता है। साहब को ऐसा प्रेम हो गया था कि एक प्रतिपल एकदम भज रहे हैं। और भजन धुन लागी हरिणी माया लागी, ऐसे हरि से प्रेम हो जाता है जो है ही नहीं, जो दिखते ही नहीं हैं, निरंकारी हैं, यही माया है। ऐसे से प्रेम हो जाता है जो है ही नहीं, यही तो माया है। पर ऐसा हुआ है, अगर हुआ नहीं होता तो हमारे सामने ये सब बातें आते कैसे? अगर ये सब बातें आ रहे हैं तो प्रमाण है कि वहाँ शांति है, वहाँ मौज है। तो कह रहे हैं कि ऐसा प्रेम साहब जी को हो जाता है। तो वो ये दिखा रहे हैं, तथ्य हम लोगों को बता रहे हैं कि ऐसे ऐसे करना पड़ता है तब वहाँ जाना पड़ता है। कैसे? जैसे पानी न संग पथरा बिगड़िया, अब पथरा बिगड़िया तो हीर लागे बझिया। पानी पत, संबंध तो है पानी से पत्थर को, पर वहीं संतुष्ट नहीं हो जाना है। अगर वहीं संतुष्ट हो गए तो बस पत्थर ही बन के रह गए। हीर लागू बझिया, पहाड़ हो, पहाड़ हो सकता है, लेकिन अगर चलता रहे तब, निरंतर ध्यान देता रहे तब कि मैं कुछ और हो सकता हूँ, तो पहाड़ बन सकता है। ऐसा हमारे साहब जी दिखा रहे हैं, बता रहे हैं। फिर कह रहे हैं कि नदी न संग तो नाली बिगड़िया, नाली बिगड़िया तो सागर में बझिया। अगर नदी में मिल जा रहा है तो ठीक है, मिलना चाहिए, नदी द्वारा सागर में भी जा सकता है, लेकिन नदी में ही संतुष्ट रह गया तो सागर तक कौन सोचता है, नदी में ही उसको लगता है यही सागर है। तो ऐसा नहीं करना है, निरंतर चलते रहना है जब तक सागर तक पहुंच न जाएं, जब तक परमात्मा को पा न लें। सब इंसानों पर कहा गया है, बस ये सब दिखाया गया है कि इसको देख करके आप समझ सकते हो। फिर कह रहे हैं पारस न संग में लोहा बिगड़िया, और लोहा बिगड़िया तो कंचन में बधिया। अगर लोहा को पारस पत्थर नहीं स्पर्श करेगा तो लोहा स्वतः ही खत्म हो जाएगा, उसमें जंग पकड़ लेगा, स्वतः ही खत्म हो जाएगा। वैसे हम हैं, अगर हम परमात्मा को नहीं पाएंगे तो स्वतः ही खत्म हो जाएंगे, क्योंकि हम तो शरीर बने बैठे हैं और शरीर जन्म लिया है तो शरीर को मरना ही है। ये तो सबको पता है कि शरीर जन्म लिया है तो मरना ही, तो स्वतः ही खत्म हो जाएंगे। वैसे लोहा को दिखाया दिखाया गया है कि अगर वो पारस पत्थर से नहीं जुड़ रहा है तो स्वतः ही खत्म हो जाएगा, लेकिन अगर पारस पत्थर से जुड़ गया तो कंचन नहीं बधिया। इंसान भी अगर बध जाए ईश्वर से, परमात्मा से, तो कंचन नहीं बधिया, मौज है, तब मस्ती है। फिर कह रहे हैं कि दूध न संग में दहिया, दही बिगड़िया, और दही बिगड़िया तो माखन में नहीं बधिया। अगर दूध है तो दही तो प्रक्रिया है कि दही में जाना है, पर दही बनकर संतुष्ट नहीं हो जाना है, माखन बन जाना है। माखन बन जाएंगे बन जाएंगे तो खराब नहीं होता है माखन, सालों साल चलता है। ये दही और दूध की संबंध है। उसी तरह से इंसान अगर जुड़ गया तो हमेशा के लिए अमर हो जाता है, वो मरता नहीं है। साधु नहीं मरता है, शरीर मर जाता है, साधु नहीं मरता है। तो ये सारी बातें इंसानों पर लागू होता है, बस दिखाया गया है ताकि हम समझ सकें। फिर कह रहे हैं कि स्वाति न संग तो सीप बिगड़िया, और सीप बिगड़िया तो मोती में बधिया। अगर स्वाति मिल गया तो सीप संतुष्ट हो जाता है, लेकिन संतुष्ट नहीं होना चाहिए। अगर संतुष्ट हो जाएगा तो मोती कैसे बनेगा? अब मोती बन गया तो क्या बात है। तो ये सारी बातें हम ही पर लागू होता है, हमको समझना चाहिए, हमको इन सबों को देख करके आगे बढ़ते रहना चाहिए। साहब का यही कहना है। फिर अंतिम कड़ी कह रहे हैं कि सतगुरु न संग तो कबीर बिगड़िया, आ कबीर बिगड़िया तो साहब में बझिया। गुरु के साथ जुड़ करके साहब में बंध जाते हैं, गुरु से ही संतुष्ट नहीं हो जाते हैं, गुरु से जुड़े तो साहब में बधिया। तो हम भी छोटा मोटा गुरु ढूंढ लाते हैं, उससे गुरुमुख हो जाते हैं और हम संतुष्ट हो जाते हैं कि हम तो बस हो गया, संतुष्ट हो जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, सतगुरु का तलाश करना चाहिए। जब तक सतगुरु नहीं मिलेंगे तब तक हम कुछ नहीं मिला है हमें, बस शरीर पैदा हुए हैं, शरीर ही मर जाएंगे, कहानी खत्म, बात खत्म। तो साहब जी सारी तथ्यों को दिखाते हैं कि आप सत्य तक जा सको, आप सत्य को देख सको, पहचान सको, समझ सको। इसीलिए इन सारी चीज़ों को बताया जाता है, ताकि कहते हैं कि दिया के चारों तरफ दिखता है, बस उसके नीचे दिखाई नहीं देता है, उसके नीचे दिखाना पड़ता है। तो सारी बातें मनुष्यों पर लागू होता है, बस दिखाने के लिए उदाहरण के तौर पर ये सारी बातें उन्होंने रचा है। सोचिए कितना दिमाग लगाया होगा, कितना मेहनत करा होगा, ताकि हम समझ सकें उनका प्रेम कैसा था, उनका। और प्रेम के साथ साथ ज्ञान भी होता है, ये हमने देखा है। तो साहब जी यही समझा रहे हैं। फिर मिलते हैं।